आज हम लोग देखेंगे chapter one class seventh geography, okay, है ना। पहला चैप्टर है ENVIRONMENT, ओके, क्लास सेवन्थ की GEOGRAPHY का, ओके। तो हम इसमें देखेंगे ENVIRONMENT का डेफिनेशन क्या है। The place, people, things and nature that surround any living organism is called environment. कोई भी चीज़ हो, चाहे कोई प्लेस हो, कोई पीपल हो, ठीक है। मान लीजिए एक इंसान है, इसको चारों तरफ से कोई झुंड, पीपल का ही झुंड घेर लिया है, तो इसको हम इसका सराउंडिंग बोलेंगे, ठीक है। और ये इसी का ENVIRONMENT है, ठीक, ओके। कोई प्लेस भी हो सकता है, कोई थिंग्स भी हो सकता है, इसको हम उसका इस प्ले उस थिंग्स का उस या उस पर्सन का हम ENVIRONMENT बोलेंगे, ठीक है, उसके चारों तरफ जो भी होगा, okay. It is the combination of, combination of natural and human made phenomena. ये क्या होता है, दोनों का मिक्सअप होता है, नेचुरल एंड ह्यूमन मेड, दोनों चीज़ का मिक्सअप होता है, okay. Well the natural environment refer to the biotic, जबकि नेचुरल जो ENVIRONMENT होगा उसे हम क्या बोलेंगे, बायोटिक, एंड जो ह्यूमन मेड होगा उसे हम क्या बोलेंगे, अबायोटिक, ओके। तो नोट्स में दिया गया है। बायोटिक्स मीन्स होता है the world of living organism, जो है ना लिविंग ऑर्गेनिज्म का की दुनिया, ठीक है, जो जीवित ऑर्गेनिज्म है उनकी जो, जैसे plants and animals, okay. Abiotic the world of non living element, जैसे लैंड हो गया, ठीक है, अबायोटिक हो गया, ठीक है। ENVIRONMENT ये एक फ्रेंच वर्ड से डेराइव हुआ है। फ्रेंच वर्ड कौन सा था, इन्वायरनर, ओके, है ना, इन इन्वायरनर और इन्वायरनर, जिसका मतलब होता है नाइबरहुड, उसके पड़ोसी, ओके। इसी से इस दो वर्ड जो कि फ्रेंच का वर्ड है, इसे ड्राइव हुआ है ENVIRONMENT, ओके, पर्यावरण, okay. Natural environment, natural environment कौन कौन सा है? पहला लिथोस्फेयर, ये क्या होता है, सॉलिड क्रस्ट होता है, ठीक है, या hard top layer of earth, जो सबसे ऊपर, जो अर्थ का सबसे ऊपर का एयर लेयर होता है उसको हम क्या बोलते हैं, लिथोस्फेयर बोलते हैं, ठीक है। ये रॉक्स एंड मिनरल्स से बना होता है, ठीक है। और ये है ना covered by thin layer of soil, और ये ऊपर से कवर्ड होता है पतला एक चादर सोइल का, ठीक है। रॉक्स या मिनरल से बना होता है, उसके ऊपर से इसके ऊपर किसका चादर होता है, तो सोइल का चादर होता है, ओके। या इरेगुलर होता है, कहीं माउंटेन होता है तो कहीं प्लेन्स होता है, कहीं डिप्रेशन होता है, है ना, कहीं आ, है ना, सो सो तो ये इरेगुलर सरफेस होता है, ठीक है। Mountains, plateau, plain, valley, okay. Landforms are found over the continent and on the ocean floor. Landform कहाँ कहाँ पाया जाता है, तो हमको पाया जाता है कंटिनेंट पे, है ना, और ओशियन दोनों में पाया जाता है, ठीक है। ओशियन में नीचे होता है, वाटर के नीचे होता है, एंड कंटिनेंट के कंटिनेंट में ऊपर होता है, ओके, जिस पे हम रहते हैं, ठीक है, लैंडफॉर्म, ओके।
Domain of water river and hydrosphere. दूसरा जो हो गया नेचुरल ENVIRONMENT हो गया वो हाइड्रोस्फीयर हुआ। ओके, जितने भी वाटर बॉडीज हैं, ठीक है, जैसे रिवर, लेक, समुद्र, ओशियन, इट इज जितने भी हैं वाटर बॉडी सभी क्या है हाइड्रोस्फीयर में इंक्लूड होंगे। जो हमारे एटमॉस्फेयर में होते हैं वो वाटर वेपर में होते हैं, ठीक है, वेपर में वाटर होते हैं वो भी इंक्लूडेड होंगे। जो सोइल में होते हैं, सोइल ड्रॉपलेट, सोइल में भी वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं, वो भी इंक्लूड होंगे इस वाटर बॉडी, इस हाइड्रोस्फीयर में। ओके, तीसरा जो नेचुरल ENVIRONMENT है वो एटमॉस्फेयर है। ओके, एक thin layer of, thin layer of air surround the earth. Earth है, इसके चारों तरफ जो है एयर का है ना थिन लेयर है, ठीक है, है ना, तो इसे हम क्या बोलेंगे, एटमॉस्फेयर बोलेंगे, ठीक है। The gravitational force of earth holds the atmosphere around it. जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है अर्थ का वही इस ENVIRONMENT को होल्ड करके रखता है, नहीं तो ये ENVIRONMENT ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। यह हमें प्रोटेक्ट करता है ENVIRONMENT, और जो एटमॉस्फेयर है ये प्रोटेक्ट करता है जो हार्मफुल रेज सन से आता है उससे, जैसे यूवी रेज हो गया, इससे कैंसर होता है, यूवी अल्ट्रावायलेट रेज जो कि सन से आता है। बीच में क्या है, ओजोन लेयर है, ओजोन लेयर से ये यूवी रेज ओजोन लेयर से ऊपर ही रह जाता है और पृथ्वी तक नहीं आ पाता, ठीक है। अगर यूवी रेज पृथ्वी तक आएगा तो बहुत नुकसान होगा प्लांट्स को भी एंड हम ह्यूमन बीइंग को भी। Okay, it consist of large number of gases. जो एटमॉस्फेयर होता है वो किससे बना होता है, गैस से बना होता है, डस्ट से बना होता है एंड वाटर वेपर से बना होता है। Okay, the change in atmosphere produce produce change in weather and climate. Atmosphere में ही चेंज जब चेंज होता है तो हम क्या बोलते हैं, वेदर में चेंज होता है, क्लाइमेट बदलता है। ओके, फोर्थ हमारा जो नेचुरल ENVIRONMENT है वो है बायोस्फीयर। ये क्या होता है, प्लांट और एनिमल किंगडम जब एक साथ मिलते हैं तो उस जगह को हम क्या बोलते हैं, बायोस्फीयर मिल बोलते हैं, ठीक है। It is narrow zone of earth where land, water, airs interact with each other to support life, जहाँ पे सभी मिल जाते हैं, ठीक है। मान लीजिए ये है आपका लैंड फॉर्म, ये हो गया आपका एटमॉस्फेयर और ये हो गया आपका हाइड्रोस्फीयर। बीच में जो ये वाला प्लेस है ना, ये पोर्शन, ये होगा बायोस्फीयर जहाँ पे लाइफ एग्जिस्ट करता है। ओके, इकोसिस्टम, ये क्या होता है, इकोसिस्टम कब होता है, interaction of all living organism with each other and with physical and chemical factor of the environment in which they live. मान लीजिए कोई भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो इंटरेक्ट करता है, ओके, एक दूसरे से, ओके, हम इंटरेक्ट करते हैं नेचर से, ओके, और नेचर इंटरेक्ट करता है हमसे, ओके। तो जब ये इंटरेक्शन होता है तो इसके इसमें क्या होता है, फिजिकल एंड केमिकल फैक्टर का इंटरचेंज होता है, ओके, है ना, और linked by transfer of energy and material, energy और मटेरियल का ट्रांसफ़र होता है, ठीक है, इस इंटरेक्शन में। ओके, All plants, animals and human being depend on their immediate surrounding. जितने भी प्लांट्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं या फिर ह्यूमन बींग्स होते हैं, सभी अपने इमीडिएट सराउंडिंग पे डिपेंड करते हैं, ठीक है। Often they are also interdependent on each other, और ये एक दूसरे पे भी डिपेंडेंट होते हैं। मान लीजिए प्लांट्स, प्लांट्स को क्या चाहिए, वहाँ पे आ, कैसा मरुस्थल होगा तो वहाँ प्लांट्स नहीं उगेगा, ओके, तो वहाँ फर्टाइल सोइल सोइल होना चाहिए, ओके, वाटर होना, वाटर बॉडीज होना चाहिए, ओके, इसको व्हाट सनरेज मिलना चाहिए, ओके। तो ये ENVIRONMENT पे डिपेंड करता है कि प्लांट कैसे वहाँ पे सस्टेन कर पाएगा। एनिमल्स का भी सेम होता है, उसके ENVIRONMENT में उस, उसके जीवन जीवन यापन के लिए कोई साधन है या नहीं, तो ये एक दूसरे से क्या करते हैं, इंटरडिपेंडेंट होते हैं, ओके। और इस रिलेशन को ही हम क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं इकोसिस्टम, ओके। एक दूसरे से जो रिलेशन होता है इंटरेक्शन का, ओके, उसे हम क्या बोलते हैं, इकोसिस्टम बोलते हैं, okay. Fifth June every year, every year fifth June को हम क्या मनाते हैं, वर्ल्ड ENVIRONMENT डे सेलिब्रेट करते हैं फिफ्थ जून को, ओके। बार्टर सिस्टम, सिस्टम वस्तु विनिमय का system. It is a trade in which goods are exchange without the use of money. बिना पैसे का गुड्स को चेंज करते हैं। मान लीजिए एक के पास शूज है, ठीक है, जूते हैं, और दूसरे के पास चावल है, ओके, राइस है, ये इसे राइस दे के जूते ले लेगा, ओके ओके। तो इससे हम क्या बोलेंगे, बार्टर सिस्टम बोलेंगे, ओके, वस्तु विनिमय। Human environment, human being interact करता है ENVIRONMENT से और अपने नीड के अनुसार जो है वो मॉडिफाई करता है ENVIRONMENT को, ओके। पहले का जब जो अर्ली ह्यूमन बीइंग थे वो जो है अपने नेचुरल सराउंडिंग से ही जीवित जीवन यापन कर लेते थे। पेड़ पौधे तो पेड़ पौधे से फल वगैरह तोड़ लेते थे, खा लेते थे, गुफा में वो रह लेते थे। जैसे जैसे वो डेवलप हुए तो क्या हुआ, वो क्या करने लगे, है ना, डेवलप हुए और जो सेटल्ड लाइफ जब जीने लगे, ओके, तो वो क्रॉप्स उगाने लगे, पशुओं को पालने लगे और सेटल्ड लाइफ जीने लगे, ओके। उसके बाद इन्वेंशन हुआ व्हील का, जो चक्का का, ओके, सरप्लस फूड उगाया जाने लगा, ठीक है। फिर बार्टर सिस्टम आया, वस्तु विनिमय सिस्टम आया। उसके बाद ट्रेड स्टार्ट हो गया, ट्रेड और कॉमर्स और कॉमर्स डेवलप हुआ, ठीक है, वाणिज्य डेवलप हुआ। उसके बाद आया इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन, है ना, जो कि जो बहुत लार्ज स्केल प्रोडक्शन को इनेबल किया, ओके। उसके बाद आया ट्रांसपोर्टेशन। ट्रांसपोर्टेशन जब ज़्यादा एक एक प्लेस पे अगर ज़्यादा ज़्यादा प्रोडक्शन होने लगा तो ट्रांसपोर्टेशन की ज़रूरत होगी, तो ट्रांसपोर्टेशन फा, फास्टर हो गया। उसके बाद इन, इन इंफॉर्मेशन रेवोल्यूशन आया, तो ये कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन को ईजियर कर दिया, है ना, और स्पीड कर दिया, ओके। तो जैसे जैसे हमारा नीड चेंज होते गया, हम भी ENVIRONMENT को वैसे वैसे मॉडिफाई करते गए ह्यूमन बीइंग, ओके।